देश में काम कर रही सोशल मीडिया कमपनिया यानि फेस्बुक ट्विटर और इंस्ट्राग्राम के सामने बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती है केंदर सरकार ने देश में काम कर रही सभी सोशल मीडिया कमपनियों के लिए कुछ नयम बनाए थे उसके लिए तीन महीने का समय भी दिया था जो 26 मई को पूरा हो रहा है लेकिन अभी तक किसी भी कमपनी के इन नियमों का पालन नहीं किया गया है ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि क्या 26 मई के बाद भारत में फेस्बुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम जैसी सोशल मीडिया कमपनी आप बंध हो जाएंगी क्या है पूरा मामला आयो देखते हैं इस रिपोर्ट में केंदर सरकार काफी वक्त से सोशल मीडिया कमपनीयों पर लगाम लगाने की कोशिश कर रही है इसी कोशिश में भारत सरकार के एलेक्टरॉनिक्स और सूचना प्रधयोगी की मंत्राले ने 25 फरवरी 2021 को सभी सोशल मीडिया कमपनियों को नए नेमों का पालन करने के लिए तीन महीने का समय दिया था सोशल मीडिया कमपनियों को भारत में कमपलाइंस अधिकारी नोडल अधिकारियों के नियुक्ते करने के लिए कहा गया था और अंसभी का ओफिस भारत में होना जरूरी रखा गया था नियमों में शिकायत समाधान आपत्य जनक कंटेंड की निगरानी कंप्लाइंस रिपोर्ट और आपत्य जनक सामगरी को हटाने को भी जोड़ा गया था आदेश में ये भी कहा गया था कि सोशल मीडिया कंपनियों को अपनी वेबसाइट या मोबाइल एप पर फिजिकल कॉंटेक्स परसन की जानकारी देनी होगी दरसल भारत में कई लोग लगातार सोशल मीडिया पर समस्याओं का सामना कर रहे थे लेकिन पीडितों को ये नहीं पता था कि वो किस से शिकायत करें और कहां उनकी समस्या का समाधान होगा सरकार द्वारा जारी नेमों के बाद कुछ प्लैटफॉर्म्स ने इसके लिए 6 महीने का समय मांगा है कुछ ने कहा कि वो अमेरिका में अपने मुख्य कारेले से निर्देशों की प्रतेक्षा कर रहे हैं लेकिन अब नेम लागू करने का आखरी समय भी आ चुका है जिसके बाद अगर सोशल मीडिया कमपनियों ने अगर केंदर सरकार की शर्तों को नहीं माना तो सरकार कोई सक्त कदम उठा सकती है डीवी लाइब की रिपोर्ट